Merit list ka matlab kya hota hai पहले आप समझ लीजिए। डेफिनेशन है कि a list of students of people with high grades in exams other achievements. कोई भी आपकी परीक्षा होती है या फिर कोई भी अचीवमेंट, कोई भी उपलब्धि है, उसके लिए एक लिस्ट तैयार की जाती है। लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स और पीपल, लोगों की या फिर विद्यार्थियों की एक लिस्ट तैयार की जाती है with high grades. High grades का मतलब है कि वो ग्रेड के अनुसार होगी। वो ग्रेड आपका परीक्षा में मिला हुआ प्राप्तांक हो सकता है, किसी चीज़ की कट ऑफ हो सकती है, तो उसे ही कहते हैं merit list. ये उदाहरण स्वचालित रूप से चुने गए हैं, इनमें संवेदनशील सामग्री हो सकती है। मैं भी आपको पढ़कर सुनाता हूँ। Every year students big places in merit list in state level board exams and different competitive exams. मतलब merit list तमाम स्टूडेंट्स merit list में जगह बनाने के लिए परेशान रहते हैं। फिलहाल आपको हम बताते हैं और उदाहरण के उदाहरणों के साथ कि merit list में बात क्या होती है। जैसे मैंने कॉलेज का खोल रखा है, एक सिंपल कॉलेज है लखनऊ का, उसके बारे में ही मैं आपको समझाता हूँ merit list होती क्या है, क्योंकि अभी 2020 की इसमें merit list आई है। मान लीजिए मैं इसमें से कोई भी merit list खोलने की कोशिश करता हूँ, जैसे ये देखिए बी ए जनरल वन लिखा हुआ है, ओके। मैं इसको क्लिक करके डाउनलोड कर रहा हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि merit list होती क्या है। तो ये देखिए ऐप मेरे सामने खुल गया। Merit list इसे ही कहते हैं। Merit list में क्या होगा, फॉर्म नंबर, कोई भी आपने फॉर्म डाला होता है वो इंक्लूड होता है, कैंडिडेट का नाम होता है, पिता का नाम और थोड़ी मोड़ी इन्फॉर्मेशन होती है। अगर आपका एंट्रेंस एग्जाम की वो merit list है तो एंट्रेंस एग्जाम के टोटल मार्क्स, फिर एंट्रेंस एग्जाम में आप, आपने कितने नंबर पाए हैं वो उसके सामने मेंशन होता है। अगर आपकी परसेंटेज बेस पे है तो ये देखिए परसेंटेज बेस पे है, तो सबसे ऊपर जिसका सबसे ज़्यादा मार्क्स जिसने पाए होंगे उसका सबसे ऊपर देखिए 97.40 है, उसको पहली रैंक मिली है। तो merit list में एक हिसाब से रैंक घोषित की जाती है, उसको सबसे ऊपर रखा जाता है जिसका जो है उपलब्धि, जिसकी अचीवमेंट सबसे ज़्यादा होती है, वो किसी भी बेस पे हो सकता है। तो ये होती है merit list. अब बात करते हैं कि First और second और third merit list का क्या चक्कर है। जैसे मैंने इस कॉलेज के लिए एडमिशन के लिए बी ए जनरल की बात करी है, ओके, और इन्होंने शुरुआत में इनटेक किया है, लास्ट मैंने खोला 440 स्टूडेंट, ठीक है। मान लीजिए कॉलेज में 440 ही सीट्स हैं, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए। 440 सीट है, इन्होंने 440 बच्चों की merit list घोषित की है। अब 440 बच्चे में से हो सकता है कि सिर्फ 300 बच्चे ही एडमिशन लें, क्योंकि 440 बच्चों में से कुछ बच्चों ने बीएचयू या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी, जवाहर नेहरू यूनिवर्सिटी यानी जेएनयू में फॉर्म डाला हो, मतलब बड़ी जगहों पे फॉर्म डाला हो, तो वो स्टूडेंट्स तो इसमें एडमिशन लेने जाएंगे नहीं, फिर उनकी सीट खाली बच जाएगी। फॉर एग्जाम्पल 440 में से 300 स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया तो 140 जो सीट्स है वो खाली बच गई। 140 जो सीट्स अब खाली बच गई हैं उनके लिए क्या होगा, उनके लिए दूसरी merit list जारी की जाएगी। इस merit list में 440 जो ऊपर पे टॉप पे स्टूडेंट्स थे उनका नाम था। अब जो अगली लिस्ट जारी की जाएगी उसको second merit list बोलेंगे। Second merit list में 440 बच्चों के बाद, फॉर एग्जांपल इधर हम देखते हैं वैसे 48.45 है उनका परसेंटाइल, ओके। इसके बाद वाली जो लिस्ट होगी उसमें 48 के नीचे वाले परसेंटाइल वाले बच्चों को सबसे ऊपर रखा जाएगा, उसको second merit list कहेंगे। तो उसमें मान लीजिए 140 है तो 140 बच्चों की उसमें merit list पूरी पूरी निकाली जाएगी ऊपर से 140। तो उसमें भी हो सकता है कि 140 स्टूडेंट्स में मान लीजिए 100 स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया, 40 सीट फिर से खाली रहेगी, तो जो भी सीट फिर से खाली रहेगी, 40 सीट मान लीजिए बची, तो 40 सीट के लिए एक बार फिर से merit list निकाली जाएगी। वो merit list में फिर से उसे third merit list कहेंगे, उसमें उन 40 बच्चों को निकाला जाएगा जिनका जो है परसेंटाइल या तो एंट्रेंस एग्जाम में या फिर मेरिट के हिसाब से आ, मतलब अकेडमिक मेरिट के हिसाब से उससे भी कम है, इस हिसाब से third merit list निकाली जाएगी। तो मतलब merit list का कुल मामला ये है कि कोई भी पोजीशन फिल करने के लिए, इवन जॉब वगैरह में भी ये महत्वपूर्ण होती है, ना सिर्फ एडमिशन में बल्कि जॉब वगैरह में भी, तो उतने पोस्ट फिल करने होते हैं। पोस्ट का मतलब सीट्स फिल करनी होती हैं, या तो जॉब सीट्स हो सकती हैं या फिर किसी कॉलेज में एडमिशन सीट्स हो सकती हैं। तो इसे मामला, यही मामला है merit list का, इसे ही merit list कहते हैं। मतलब एक प्रकार की सूची होगी आपकी जिसमें सारे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको सीरियल वाइज रखा जाता है। बनाए रहिए the university connection, हम आपको ऐसी छोटी बड़ी खबरें बताते ही रहेंगे। फिलहाल धन्यवाद।